अभी भारतीय जनता पार्टी के जो प्रत्याशी हैं उनको हम चुनकर सांसद बनाना चाहते हैं।
हमारे मोदी जी ने इतने अच्छे काम किए हैं, महिलाओं के लिए हो या किसानों के लिए हो।
अब की बार भाई साहब एक्चुअल में बता दूं तो bjp का ही सरकार बनेगा और bjp का भी सांसद बनेगा।
लोकसभा 2024 का चुनाव चल रहा है और Chhattisgarh के kanker में लोगों के मन में क्या बात चल रही है, किसको वोट देंगे, कौन ऐसा सांसद होना चाहिए जो उनके लिए विकास करेगा, क्या उनकी समस्याएं हैं, ये जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ महिलाएं हैं kanker से। आपको क्या लगता है कि जो सांसद जी जो अभी पिछ-, इस समय पिछले सांसद हैं, उन्होंने सारे काम किए हैं, किसको चुनना है, आ, किस तरीके की यहाँ मूलभूत सुविधाएं हैं, महिलाओं की क्या अपेक्षा होती है सांसद से?
जी, पिछला सांसद ने तो पूरा कार्य तो कोई भी सांसद नहीं करता, पर जो मूलभूत सुविधाएं हैं वो करने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी के सांसद जो रहे हैं वो किए हैं। जी,
तो आपको क्या लगता है आपकी बार किसको वोट देना चाहिए और किस, आ, किस पार्टी के आ, नेता को सांसद बनाना है?
अभी भारतीय जनता पार्टी के जो प्रत्याशी हैं उनको हम चुनकर सांसद बनाना चाहते हैं। यहाँ के
आखिरकार कांग्रेस को क्यों नहीं चुनना चाहते, क्या वजह है?
कांग्रेस को इसलिए हम चुनना नहीं चाह रहे हैं क्योंकि कांग्रेस के शासनकाल में हमने देखा है कि कोई भी काम, कोई भी जैसा प्रत्यक्ष रूप से लोगों तक नहीं पहुंच पाना, उनका ये होता था। अभी मोदी जी के शासन में हर पैसा घर का हो, शौचालय का हो, सारी सुविधाएं बहनों का, अभी हमारा Chhattisgarh का महतारी वंदन, हर चीज़ उनके जनधन खाते में डायरेक्ट प्रत्यक्ष रूप से लोगों तक आ रही है। इसलिए बहनें बहुत खुश हैं और फिर से एक बार से चुनने को तैयार हैं भारतीय जनता पार्टी के सांसद को।
आपकी लोकसभा के चुनाव में आ, किस पे भरोसा है, भारतीय जनता पार्टी पे, मोदी की गारंटी पे, या कांग्रेस आ, यहाँ पर प्रचार प्रसार कर रही है? किस पार्टी के नेता को चुनना चाहते हैं, क्या अपेक्षा रखते हैं,
जी, हम bjp bjp के हम नेता चुनना चाहते हैं और सांसद हमारी bjp की होगी।
क्यों, आखिर क्या वजह है, bjp ही क्यों?
जी, अभी तक तो हम 10 साल के पहले से हम जैसे देख रहे हैं कांग्रेस की जो सरकार थी, अभी तक तो कोई अच्छे काम नहीं की है। और अभी जो अभी फ़िलहाल हमारे 10 साल में हमारे मोदी जी ने इतने अच्छे काम किए हैं, महिलाओं के लिए हो या किसानों के लिए हो, जो भी काम किए बहुत अच्छे तरीके से किए हैं और हम सबको उनसे हम इसलिए उनको चुनना चाहते हैं।
खास करके अगर हम ग्रामीण की बात करें तो महिलाओं के लिए सबसे बड़ी चुनौती थी चूल्हे की, और इन सब चीज़ों को लेकर के क्या इम्पैक्ट आपको नजर आता है kanker जैसी जगह पे, यहाँ पे क्योंकि एक गांव का माहौल है, बहुत ज़्यादा शहरी चीज़ें नहीं देखने को मिलती हैं, तो आपको क्या लगता है कि कैसा आपका नेता हो और क्यों आखिर मोदी जी की गारंटी पे क्यों विश्वास?
मोदी जी की गारंटी इसलिए हमको विश्वास करते हैं कि उन्होंने तीन महीने में जितने भी योजनाएं हैं, जितनी भी उन्होंने गारंटी की थी, चाहे महिलाओं की ये आपका ये महिला महतारी वंदन योजना है, इसको उन्होंने तीन महीने में पूरा कंप्लीट करके दिया। हर महीने में दो दो महीने का किस्त आ चुकी है, तो इतनी अच्छी उनकी गारंटी है, तो सब महिलाओं को मिल रहे, सब महिला खुश हैं। एक एक महिला को उनकी परिस्थिति उनको सबसे मिल रही है पैसा। और अब चूल्हे के जो मिला है, भरोसा है हमको कि मोदी जी पे कि हमारा, हम इसलिए मोदी जी को ही चुनना चाहेंगे।
मतलब भरोसा है, तो मतलब भारतीय जनता पार्टी के सांसद को यहाँ से जिताएंगे।
जी जी।
आप लोग युवा हैं, आप लोगों को क्या लगता है आपकी बार यहाँ के सांसद कौन बनेगा? किसकी कि, आ?
भोजराज भोजराज नाग जी।
भोजराज नाग। तो भोजराज नाग तो भारतीय जनता पार्टी से खड़े हैं, आखिर क्यों भोजराज नाग ही क्यों बने?
क्योंकि मोदी सरकार में हमको युवाओं से लेकर महिलाओं से लेकर हर एक को अच्छी सुविधा अच्छी जनक सबको प्राप्त हुई है। और ज़्यादातर युवा पीढ़ी में तो हम जानते हैं कि क्या कर रहे हैं मोदी सरकार। अब की बार चार सौ पार।
आपकी बार 400 बार इस नारे को तो चलिए, ये तो एक राजनीतिक नारा हो गया, लेकिन यहाँ पे तो पिछली बार विधानसभा में कांग्रेस की सरकार थी। कांग्रेस की सरकार ने भी तो kanker के लिए या आसपास के गांव के इलाके के लिए, वहाँ के लिए तो काम किए होंगे। उनका क्यों नहीं चाहते कि इंडी गठबंधन जीत करके आ गया है या राहुल गांधी प्रधानमंत्री बने, उनको क्यों नहीं स्वीकार कर रहे हैं?
ये अभी देखो ये युवा पीढ़ी है, सब जागरूक है, सब जानते हैं कि कौन क्या कर रहा है। ये अब की बार चार सौ पार जो नारा है वो हकीकत है, ये तीन जून के बाद पता चल जाएगा। धन्यवाद।
किसकी सरकार अब की बार, माने सांसद कौन बनेगा kanker से?
जी आप kanker से भोजराज नाग ही बनेंगे और कोई नहीं बन पाएगा।
क्यों आखिर भोजराज नाग ही क्यों? कांग्रेस के प्रत्याशी को क्यों नहीं जीतने का मौका मिलेगा?
क्योंकि मोदी जी की वजह से ये सब चीज़ होगा, वो bjp का ही शासन आएगा।
bjp के शासन है नहीं तो कुछ तो वजह होगी कि आखिर bjp के सांसद को क्यों चुनेंगे?
जी।
आपने पिछले बार जो सांसद है उनके कामों से संतुष्ट हैं क्या? उन्होंने क्या क्या काम किया, क्या क्या मूलभूत सुविधाएं होनी चाहिए?
उनका भी काम काम उनका भी ठीक था, लेकिन अब ऊपर से जो पार्टी ने जो निर्णय लिया उसके बाद टिकट इधर उधर हुआ। अब उसके बाद तो पता नहीं, अब bjp को जीत दिलाना ही है इस बार।
तो मतलब भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार के ऊपर विश्वास है, कांग्रेस के उम्मीदवार के ऊपर क्यों नहीं विश्वास है?
जी जी। विश्वास तो शुरू से bjp में दे रहे हैं, उसी वो हमको bjp ही पसंद है, bjp पार्टी।
अच्छा, bjp पार्टी पसंद है इसलिए देंगे। विकास के नाम पे
वहाँ उनका काम विकास अच्छा है, काम भी अच्छा रहता है, मतलब फर्जी काम होता नहीं है, इसलिए पार्टी बहुत अच्छा पसंद है।
हमारे साथ और भी लोग हैं। क्यों अब की बार आ, कहते हैं किसको सांसद चुनना है?
अब की बार सर हम भोजराज नाग जी को सांसद चुनने का सोच रहे हैं।
भोजराज नाग जी तो भारतीय जनता पार्टी से खड़े हैं, कांग्रेस के प्रत्याशी को क्यों नहीं चुनना है?
कांग्रेस के प्रत्याशी इतने सक्रिय लगते नहीं हैं और कांग्रेस का हम काम पाँच साल पहले देख चुके हैं। इससे पहले
क्या अभी पांच साल इसके पहले तो विधानसभा में कांग्रेस की सरकार थी, क्या क्या काम देखा, क्यों संतुष्ट नहीं है?
उनके कई सारे कामों में घोटाले उजागर हो रहे हैं, इसी वजह से हम मोदी जी को वोट देकर उनको विजय बना।
तो मोदी के गारंटी पे भरोसा है?
जी जी।
मैंने kanker से जो है भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी को वोट देंगे।
जी, kanker से अपन भोजराज नाग जी को वोट देकर विजयी बनाएंगे।
और भी लोग हैं, क्यों आ, किस पार्टी का सांसद होना चाहिए अब की बार? का, आ, अगर हम आ, kanker की बात करें तो kanker को किस पार्टी का सांसद मिलना चाहिए?
देखिए, जैसे अभी देश भर में माहौल है तो पक्ष तो भाजपा के, अ, माहौल जो है भाजपा के पक्ष में है। और
हम आ, सिर्फ kanker की अगर बात करें, देश का माहौल एक अलग बात है, kanker को क्या चाहिए, kanker के मन में क्या चल रहा है?
अभी जैसे Chhattisgarh में भाजपा की सरकार है तो निश्चित है जाहिर तौर पर हम भी यहाँ पर जो है भाजपा का ही सांसद चुनेंगे। अगर हमको विकास चाहिए तो डबल इंजन की सरकार होने से जो है वो विकास ज़्यादा होगा। अगर कांग्रेस का सांसद चुना जाता है तो फिर वही टकराव वाली बात होगी।
अच्छा, तो इसका मतलब ये एक बात सामने आती है कि अगर राज्य में भारतीय जनता पार्टी का सरकार है तो जो सांसद होगा वो भी भारतीय जनता पार्टी का होना चाहिए, नहीं तो काम में असर पड़ता है, ये देखने को मिलता है क्या?
जी जी जी, जैसे भी सरकार में पिछले, अ, दस सालों में जो है वो kanker में रेल लाइन भी का, काफ़ी तेज़ी से आया, अंतागढ़ से आगे रावघाट तक पहुंच चुका है, kanker में मेडिकल कॉलेज खुला है। तो जब केंद्र में और राज्य में अगर एक ही पार्टी की सरकार हो तो फिर विकास जो है वो तेज़ी से ही होता है और कहीं पर कोई रुकावट नहीं होता।
और युवाओं के लिए यहाँ पे क्या-क्या चुनौतियां हैं? अगर kanker की हम बात करें तो kanker के युवा वर्ग जो है वो क्या चाहता है, अपने सांसद से क्या चाहता है कि क्या होना चाहिए, यहाँ के लोगों की क्या मूलभूत सुविधाएं कौन सी ऐसी होनी चाहिए जिसमें आने वाले दिनों में उसको ऐसे सांसद को चुनना चाहिए और क्यों सांसद को चुनना चाहिए?
अब युवाओं के लिए तो रोज़गार एक बहुत बड़ा मुद्दा है। अगर यहाँ भी जैसे kanker ज़िला जो है वो, अ, पिछड़ा हुआ है और आदिवासी क्षेत्र है, तो यहाँ भी अगर मान लो उद्योग वगैरह लगते हैं तो यहाँ के युवाओं को रोज़गार मिलेगा। स्थानीय जो माइंस है वहाँ पर स्थानीय युवाओं को रोज़गार मिले, उससे संबंधित जो है वो उद्योग खुले तो ज़्यादा फायदा होगा।
अच्छा, ये एक बात है, पूरे देश के माहौल की आपने बात की, ठीक है, kanker का एक युवा या एक युवक जो है वो देश के मतलब नेतृत्व की बात करता है, ये देखना अच्छा लगता है, क्योंकि kanker अगर हम बात करें तो यहाँ पे कोई बहुत शहरी करण नहीं है, एक बहुत ही आम लोग यहाँ पे आम तरीके से रह रहे हैं। यहाँ का विकास की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, यहाँ पे विकास होना चाहिए। लेकिन आप देश की बात कर रहे हैं तो इंडी गठबंधन को क्यों नहीं लोग जो है स्वीकार कर रहे हैं kanker के लोग, और क्यों नहीं चाहते कि कांग्रेस की जीत करके जो है राहुल गांधी प्रधानमंत्री बने?
देखिए, पिछले दस सालों में देश ने जो है वो, अ, जो भाजपा का विकास देखा है, प्रधानमंत्री के विजन को देखा हुआ है। देश आज जो है वो, अ, पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था है और मोदी जी ने ये दावा भी किया है कि अगले पाँच सालों में देश को जो है वो तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था विश्व में बनाएंगे। तो हमने उनका काम देखा हुआ है, तो जाहिर तौर पे जो है वो सांसद भी जो है वो यहाँ का भाजपा का चुनेंगे, तभी तो देश में जो है वो मोदी जी की सरकार बनेगी फिर से।
कांग्रेस के प्रत्याशी को बिल्कुल वोट नहीं देने का मन है? आखिर कुछ तो मन में चल रहा होगा, कभी तो सोचा होगा कि कांग्रेस के प्रत्याशी को भी वोट दिया जा सकता है।
दिया जा सकता है, काम के बेस पे दिया जा सकता है, पर अभी तक उस हिसाब से काम हुआ नहीं है कांग्रेस के राज में, इसीलिए हम bjp को वोट देने का सोच रहे हैं।
तो ये है kanker की जनता के मन की बात। यहाँ पे आ, लोग हैं, तो आपकी बार युवा जो है सिर्फ और सिर्फ जो है bjp को वोट देने के मूड में है।
जी, bjp को, bjp bjp को ही वोट देंगे हम।
तो ये kanker की जनता है और kanker की जनता आपकी बार उसके मन में कई ऐसे मुद्दे हैं, क्योंकि सबसे पहली बात है कि राज्य में इस समय भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और अगर यहाँ पर कांग्रेस के सांसद चुने जाते हैं तो निश्चित रूप से आपस में मनमुटाव की वजह से यहाँ का विकास कामों में गति धीमी हो जाएगी और इसको लेकर के यहाँ पर अब की बार भारतीय जनता पार्टी का ही सांसद चुनने का जो विचार है लोगों के मन में है, युवाओं में है और लोग चाहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के सांसद जिस तरीके से पिछली बार काम कर रहे हैं, अब की बार भारतीय जनता पार्टी के जो सांसद का टिकट है वो नाम जरूर बदल गया है, लेकिन सांसद काम जरूर करेंगे और इसी उम्मीद को लेकर के भारतीय जनता पार्टी को वोट देंगे। भाई साहब, चाय तो भारत के लिए बड़ी महत्वपूर्ण है, चाय पे हमेशा चर्चा होती है, चाय पे ही हमेशा राजनीतिक चर्चा होती है। क्या आने वाले दिनों में क्या आ, आ, बनेगा क्या नहीं बनेगा उस पर भी बहुत लोग चर्चा करते हैं। आप भी चाय पी रहे हैं और आ, kanker में कैसा सांसद चाहिए, kanker की क्या मूलभूत सुविधाएं हैं, किस तरीके के सांसद होना चाहिए, कौन सांसद को आप अब की बार चुनने जा रहे हैं?
देखिए, kanker में सबसे बड़ी जो मांग है बरसों से वो है रेल लाइन की मांग। रेल लाइन की मांग जो है, जब भाजपा सरकार में रहती है तो कांग्रेस रेल लाइन की मांग करती है और कांग्रेस सत्ता में रहती है तो भाजपा रेल लाइन की मांग करती है। लेकिन आज तक जो है किसी भी सांसद के द्वारा पहल नहीं किया गया कि kanker तक जो है धमतरी से रेल लाइन यहाँ पहुँच पाए। और अभी तक जितने भी सांसद बने हैं वो अभी तक जो है kanker के लोगों के हित के लिए कोई संतोषजनक कार्य नहीं किए हैं।
तो आपको क्या लगता है आपकी बार अगर देखा जाए तो कांग्रेस से यहाँ पे बीरेश ठाकुर को टिकट मिला है, वहीं पर भोजराज नाग को भारतीय जनता पार्टी ने अपना उम्मीदवार बनाया, तो आपको क्या लगता है किसका पल्ला भारी है?
पल्ला तो ऐसे नरेंद्र मोदी जी का भारी है, इसमें प्रत्याशी को आप नहीं देख सकते। लहर है, मोदी जी का लहर है, पिछले बार भी मोदी जी का लहर था, लेकिन जितना हम सोचे थे कि जिस सांसद को मोदी के लहर में वो सांसद बने थे, लेकिन जो कार्य इस लोकसभा क्षेत्र के लिए करना था वो नहीं किया गया। वैसी ही अभी मोदी जी का लहर है, तो मोदी जी के लहर के कारण ही भाजपा का जो प्रत्याशी है उसका दबदबा और जीतने का चांस ज़्यादा है। लेकिन वीरेश ठाकुर का भी जो व्यक्तित्व अपने आप में बहुत खास है, क्योंकि पिछले बार का जो चुनाव है वो 6000 वोटों के अंतर से ही मात्र वो हारे थे और पिछले बार भी मोदी लहर था, लेकिन बहुत कम अंतर से वीरेश ठाकुर हारे थे।
आपको क्या लगता है कि आपकी बार जो bjp के कैंडिडेट है भोजराज नाग, उनसे क्या उम्मीद करती है जनता, और आपको क्या लगता है कि कौन से विकास के मुद्दे होने चाहिए जिस पर काम करने की आवश्यकता है kanker में?
kanker में सबसे बड़ी समस्या है मूलभूत सुविधा की। kanker से को जिला बने कई, यह जिला मुख्यालय है, लेकिन आज भी कई वार्डों में ऐसे है कि पानी के लिए लो-, लोग तरस रहे हैं। नदी के किनारे बसे होने के कारण भी आज शहर के कई वार्डों में जो है पानी की कमी बहुत ज़्यादा है। तो लोग कहीं ना कहीं नाराज है, लेकिन मोदी लहर में मोदी जी को पसंद करते हैं, मोदी लहर में आदमी नेता भी बने हैं, लेकिन kanker को अभी तक उन नेताओं से कुछ नहीं मिला है। अब मान लो भोजराज नाग जी अगर जीत कर आते हैं तो अब समय बताएगा कि वो लोगों के हित में कितना कार्य कर पाएंगे।
मोदी जी की लहर, मोदी जी को लोग क्यों पसंद करते हैं? अगर हम kanker की बात करें, kanker में भी मोदी जी को क्यों पसंद करते हैं, आखिर क्या वजह है?
अब ये कांकेरी की बात नहीं है, पूरे देश में मोदी जी का लहर एक तो सबसे बड़ी मुद्दा है, हिंदुत्व का मुद्दा है, है ना, और जो है सनातन का मुद्दा है। तो इस कारण से मोदी जी को जो है लोग ज़्यादा पसंद करते हैं और मोदी जी का जो सबका साथ सबका विकास का जो नारा है, इसलिए लोगों को उनके ऊपर भरोसा है। तो
और भी लोग हमारे साथ हैं। आपकी बार कौन सांसद बनेगा यहाँ से, सांसद, अ, कैसा चुनना चाहिए?
सांसद भाई साहब एक्चुअल में अभी अभी भाई साहब ने बोल रहा था, एक्चुअल में जो मोदी का जो लहर है, एक हम भी गांव ग्रा-, ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं और ग्रामीण क्षेत्र में भी एक्चुअल में एक देश का प्रधानमंत्री गरीब घर का किसान का बेटा ऐसा नेतृत्व करने वाला देश का प्रधानमंत्री हो सकता है, तो हमारा भी बेटा क्यों ना हो सके, ऐसा लोगों का एक सोच है और ये भावना जो है मोदी जी के बारे में। और इसी के उपलक्ष्य में मैं बोलना चाहूँगा कि हमारे यहाँ भारतीय जनता पार्टी का सांसद बनेगा, ऐसा लगता है।
पिछली बार भी तो यहाँ से kanker से भारतीय जनता पार्टी के सांसद जीते थे, अ, उम्मीदवार जीते थे, तो क्यों आपकी बार टिकट भी बदल दिया गया? तो पिछली बार के जो सांसद जीते उनके काम में उसे संतुष्ट हैं आप लोग?
जी, ऐसा कुछ संतुष्ट तो है, लेकिन जैसा कहना चाहिए कोरोना काल, कोरोना के कारण जो है यहाँ तक कि वह पहुँचा नहीं पाया कुछ ऐसा जो केंद्र का योजना के तहत जो मिलना चाहिए वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा दो ढाई साल जो है ऐसा लिप-, लुप्त हो गया। और चुनाव
उस समय तो राज्य में, अ, कांग्रेस की सरकार भी थी, तो उससे भी असर देखने को मिलता है क्या?
हाँ जी जी, राज, राज्य में कांग्रेस, हाँ उसमें भी असर देखने को मिलता है, ये स्वभाव है।
तो आपकी बार, अ, bjp की, कांग्रेस को क्यों नहीं चुनना चाहते?
अब की बार भाई साहब एक्चुअल में बता दूं तो bjp का ही सरकार बनेगा और bjp का भी सांसद बनेगा।
kanker में क्या आपकी बार चल रहा है, क्या किसकी सरकार बनानी?
bjp की सरकार बनानी है।
bjp की सरकार सांसद bjp का ही क्यों चाहिए kanker को?
bjp, क्योंकि मोदी जी का लहर है और मोदी जी के कार्यकाल में हमें कुछ अच्छा उसके नाम से पूरा लोकप्रिय के नाम से जानते हैं, इसके लिए bjp ही ज़्यादा मतलब बहुमत मिला है उसको।
अरे तो कांग्रेस को भी तो मौका दीजिए। कांग्रेस को अगर नहीं मौका देंगे तो कैसे पता चलेगा कि कांग्रेस के सांसद ज्यादा अच्छा काम कर रहे हैं या bjp के सांसद ज्यादा अच्छा काम कर रहे हैं? कांग्रेस को भी तो मौका मिलना चाहिए कि नहीं?
मिलना चाहिए खैर, लेकिन लोग मतलब कांग्रेस को ही क्यों नहीं चाह रहे हैं वो तो आम पब्लिक ही बताएगा। लोकतंत्र का हिसाब से लोग bjp को चाहते हैं तो bjp की सरकार बनने वाला है।
हमारे साथ और भी लोग हैं यहाँ पर, जो चाय वाले भैया हैं उनसे भी पूछेंगे कि यहाँ पर आखिर क्यों, क्या माहौल है इस समय। और यहाँ पर क्योंकि kanker एक ऐसा लोकसभा क्षेत्र है कि जहाँ पर अभी भी विकास के होना बचा है, यहाँ पर बहुत सी संभावनाएं हैं विकास को लेकर के। और पिछली बार आपके यहाँ से सांसद जो हैं, यहाँ के लोकसभा के सांसद, वो bjp के हैं और अब की बार टिकट चेंज हो चुका है, भोजराज नाग जी को उम्मीदवार बनाया है bjp ने। आपको क्या लगता है यहाँ पे कांग्रेस को जीत हासिल होनी चाहिए या bjp को?
जैसे कि मैं एक दुकानदार हूँ पुराना बस स्टैंड का, और सवेरे सात बजे से खुली रहती है मेरी दुकान। अब लोग यहाँ आते हैं तो मुझे लगता है कि लोगों का रुझान bjp की तरफ है। नरेंद्र मोदी का जो कार्यकाल है, पूछते हैं मेरे से, आज लोग आते जाते हैं, सब पूछते हैं, तो ऐसा लगता है कि नरेंद्र मोदी तरफ है रुझान, bjp की तरफ।
आपकी क्या मंशा है? आप तो एक दुकानदार हैं, आप यहाँ पे लोगों से बातचीत करते हैं, आपके यहाँ सैकड़ों लोग आते होंगे चाय पीने के लिए, kanker के आ, लोग आते होंगे, तो आपको क्या लगता है कि क्या उम्मीद लोग करते हैं, kanker के लोग क्या उम्मीद करते हैं, कैसा सांसद होना चाहिए?
सांसद ऐसा होना चाहिए जो कार्य करे। अभी तक के तो जो जितने भी सांसद बने हैं उनका कार्यकाल सही नहीं रहा है अभी तक के। तो अब तो मतलब कि जैसे अभी जो चेंज किए हैं अभी नया सांसद के लिए, अभी भोजराज नाथ जी को, तो लगता है कि करेंगे थोड़ा बहुत कार्य। हाँ जी।
क्या लगता है कौन जीतेगा भाई अपनी बार?
bjp आनी चाहिए।
क्यों bjp आनी चाहिए? ये मैं कई जगह घूम चुका, सब लोग ये कह रहे हैं bjp आनी चाहिए, क्यों bjp आनी चाहिए? कोई तो वजह होगी।
मोदी की गारंटी है और क्या।
मोदी की गारंटी पे इतना क्यों भरोसा है?
पिछले का चौदह साल दस साल का रिकॉर्ड उठा के देख लीजिए आप, अगर काम ना हुआ हो तो बताइए।
हाँ। अच्छा ठीक है, kanker के लोगों की क्या उम्मीद है? क्योंकि अभी तो इस बार भी, अगर पिछली बार भी यहाँ पे तो kanker में bjp से सांसद है, विकास जिस तरीके से आप लोग चाहते थे उस तरीके का विकास हुआ क्या यहाँ पे?
जी बिल्कुल।
बिल्कुल विकास और अब की बार आप लोगों की उम्मीद क्या है कि भोजराज नाग ही जीते?
जी। चार सौ पार है सर इस बार तो बोल रहे हैं, समर्थन रहेगा हमारा भी।
अच्छा, समर्थन रहेगा, चाहे भले 400 पार हो या ना हो, लेकिन समर्थन सरकार बननी चाहिए।
सरकार बननी चाहिए।
कांग्रेस की सरकार क्यों नहीं बनना चाहिए? आ, क्यों आखिर इंडी गठबंधन को क्यों नहीं जीतना चाहिए? आखिर कोई तो वजह होगी, क्यों आप लोग ऐसा सोचते हो?
गठबंधन में कमी तो होगी ना कुछ ना कुछ, इसलिए तो नहीं बन पा रही है।
क्यों? क्या?
अब वो कारण उन अगर समझ जाएंगे तो वो बन जाती ना, वो समझ ही नहीं आ रहे उनको, उनका कारण क्या है गठबंधन।
अच्छा, क्या नहीं समझ में आ रहा है?
अब जैसे आप उन गठबंधन में है, पता नहीं कितने पार्टी के लोग होंगे वहाँ, क्या है क्या नहीं, उनका आपसी में समझौता नहीं बन पा रहा है, इसलिए उनका गठबंधन भी नहीं चल रहा है।
तो आपकी बार यहाँ से भी bjp की bjp का पल्ला भारी है।
हमारे लिए तो है।
तो ये यहाँ के kanker के वो रहवासी हैं जो यहाँ के आम लोग हैं और इन लोगों का यही कहना है कि अब की बार kanker में bjp का पल्ला भारी है। सांसद से कई उम्मीदें होती हैं क्योंकि kanker ऐसी जगह है जहां पर विकास के कई ऐसे मुद्दे हैं जो सालों से नहीं यहां पर पूरे हुए। हर बार कोई ना कोई सांसद यहां पे जरूर बनता है, लेकिन विकास के जो मुद्दे हैं वो आज भी वहीं के वहीं खड़े हैं। लेकिन अब की बार लोगों का मानना है, लोग सोच समझ करके अपने वोट का प्रयोग करेंगे और मतदान के समय ये सोचेंगे कि कौन ऐसा सांसद इन्हें मिलेगा जो इनके विकास के मुद्दे को लेकर के ऊपर बात करेगा और यहाँ पर विकास कार्यक्रम की और तेजी होगी। कैमरामैन प्रकाश के साथ कन्हैया शुक्ला, kanker.